नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। मैं इंग्लिश यादव आज अपने YouTube channel education with kk पे आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, हम आप आज आप लोगों को सामान्य ज्ञान यानी विज्ञान साइंस के महत्वपूर्ण क्वेश्चन, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सब साइंस के। दोस्तों, हम चाहेंगे कि ये वीडियो आप लोगों को पसंद आए तो हम अति महत्वपूर्ण साइंस क्वेश्चन लिए हैं जो GK जीएस में के अंतर्गत आते हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है दोस्तों। हमें उम्मीद है कि ये वीडियो आप लोगों को पसंद आएगा और वीडियो यदि पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। दोस्तों, बहुत ज़्यादा हम ना कुछ आप लोगों का समय लेते हुए सीधे क्वेश्चन की तरफ हम चलते हैं। पहला क्वेश्चन है, आंसुओं, आंसुओं को मतलब इंग्लिश में टीयर्स कहते हैं, में कौन सा पदार्थ घुला रहता है? तो ऑप्शन ए है सामान्य नमक, ऑप्शन बी है समुद्र, ऑप्शन सी है स्टार्च, ऑप्शन डी है ग्लूकोज। तो उत्तर हमारा पहला सही होगा सामान्य नमक। सामान्य नमक आंसुओं में मिला होता है। आंसुओं में कौन क्या मिला होता है? सामान्य नमक मिला होता है। अगला क्वेश्चन हमारा है, लोहे पर जंग, रस्ट, जंग को क्या बोलते हैं? रस्ट लगती है तो क्यों लगती है? ऑप्शन पहला है फेरिक ऑक्साइड से, ऑप्शन बी हमारा है जलयोजित फेरिक फेरस तथा फेरिक ऑक्साइड से, ऑप्शन सी क्षारी क्षारकीय फेरस एवं फेरिक कार्बोनेट से, ऑप्शन डी उपयुक्त सभी के कारण से। तो इसमें हमारा उत्तर सही होगा उपयुक्त सभी को कारण से, सभी कारणों से क्या होता है? लोहे पर जंग लगती है, रस्ट लगती है। अगला क्वेश्चन है, इंसुलिन, इंसुलिन की खोज की थी, इंसुलिन की खोज किसने की थी? ऑप्शन ए है बैटिंग ने, ऑप्शन ए बैटिंग ने, ऑप्शन बी डोमेक ने, ऑप्शन सी रोनाल्ड रास ने, ऑप्शन डी हार्वे ने। तो इंसुलिन की खोज किसने की थी? इसका उत्तर सही होगा ऑप्शन ए बैटिंग ने। बैटिंग ने इंसुलिन की क्या की थी? खोज की थी। अगला क्वेश्चन हमारा है, वनस्पति तेल को घी में परिवर्तित किया जाता है। वनस्पति तेल को घी में परिवर्तित किया जाता है। ऑप्शन ए उष्मा उपचार से, ऑप्शन बी हाइड्रोजनीकरण द्वारा, ऑप्शन सी ऑक्सीजन द्वारा, ऑप्शन डी एंजाइमों के द्वारा। तो वनस्पतियों को तेलों को वनस्पति तेलों को घी में कैसे परिवर्तित करते हैं? इसका उत्तर है हाइड्रोजनीकरण के द्वारा वनस्पति तेलों को घी में परिवर्तित किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी एक मिश्र धातु है? निम्नलिखित में से कौन सी एक मिश्र धातु है? ऑप्शन ए जस्ता, option B steel, option C सीसा, ऑप्शन डी एल्यूमिनियम। तो कौन सा एक मिश्र धातु है? इसका उत्तर सही होगा हमारा ऑप्शन बी स्टील, स्टील इसका उत्तर सही है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी ईंधन गैस नहीं है? तो ऑप्शन ए भाप अंगार गैस जिसे वाटर गैस बोलते हैं, option B producer gas, option C house gas और ऑप्शन डी हास गैस मतलब जिसे लॉफिंग गैस बोलते हैं, ऑप्शन डी मार्श गैस जिसे मार्श गैस ही इंग्लिश में बोलते हैं। तो इसका उत्तर सही होगा हास गैस जो है ईंधन गैस नहीं है, बाकी सब क्या है, ईंधन गैस है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व प्रबल क्षारीय ऑक्साइड बनाता है जब ऑक्सीजन में जलता है? तो option A phosphorus, option B sodium, option C लोहा, ऑप्शन डी गंधक। तो कौन सा तत्व प्रबल क्षारीय ऑक्साइड बनाता है जब ऑक्सीजन में जलता है? तो इसका उत्तर है सोडियम। सोडियम तत्व प्रबल क्षारीय ऑक्साइड बनाता है जब ऑक्सीजन से जलता है, ऑक्सीजन में जलता है। आठवां क्वेश्चन है, फेदम क्या है? फेदम है तो ऑप्शन ए एक मछली होती है, फेदम एक मछली होती है। ऑप्शन बी एक पौधा का नाम है, ऑप्शन सी एक बर्तन को कहते हैं, ऑप्शन डी एक माप है। तो फेदम क्या है? इसका उत्तर सही होगा ऑप्शन डी एक माप है। फेदम एक क्या है? माप है। अगला क्वेश्चन हमारा है, <clears throat> रिचर स्केल किसके नापने में प्रयोग किया करते हैं? रिचर स्केल किसके मापने के लिए प्रयोग करते हैं? तो ऑप्शन ए भूकंप की तीव्रता, ऑप्शन बी वायु की गति, ऑप्शन सी समुद्र की गहराई, ऑप्शन डी शरीर का ताप। जब तक उत्तर बताएं दोस्तों तब तक वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए प्लीज़ दोस्तों, रिक्वेस्ट है। उत्तर इसका है भूकंप की तीव्रता। रिचर स्केल से भूकंप की तीव्रता को नापते हैं। अगला क्वेश्चन है, डायनामाइट के आविष्कारक निम्नलिखित में से कौन है? डायनामाइट्स के आविष्कारक निम्नलिखित में से कौन है? Option A Einstein, option B Newton, option C Alfred Nobel, option D Madame Curie. दोस्तों एक रिक्वेस्ट है, प्लीज़ दोस्तों वीडियो को ज़रूर लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। इसका उत्तर है option C Alfred Nobel dynamite के आविष्कारक हैं। अगला क्वेश्चन, प्लास्टर ऑफ पेरिस प्राप्त किया जाता है, यानी प्लास्टर ऑफ पेरिस किससे प्राप्त किया जाता है? इसका ऑप्शन पहला है सोडियम बाइकार्बोनेट से, ऑप्शन बी जिप्सम से, ऑप्शन सी यूरिया से, ऑप्शन डी कार्बन से। तो दोस्तों इसका उत्तर है प्लास्टर ऑफ पेरिस किससे प्राप्त किया जाता है? तो इसका आंसर सही होगा ऑप्शन बी जिप्सम से प्लास्टर ऑफ पेरिस प्राप्त किया जाता है जिप्सम से। अगला क्वेश्चन है, चिकित्सा व युद्ध में उपयोग के लिए किए किन किर, किरणों पर नवीनतम अनुसंधान हो रहा है? तो ऑप्शन ए एक्सरे किरण, ऑप्शन बी लेजर किरणें, ऑप्शन सी गामा किरणें, ऑप्शन डी कैथोड किरणें। तो इसका उत्तर सही होगा हमारा ऑप्शन बी लेजर किरणें चिकित्सा व युद्ध के में उपयोगों के लिए प्रयोग किया जाता है। राडार, अगला क्वेश्चन, राडार में किस प्रकार की तरंग होती है? राडार में किस प्रकार की तरंग होती है? ऑप्शन ए विद्युत तरंगे, ऑप्शन बी विद्युत चुंबकीय तरंगे, ऑप्शन सी ध्वनि तरंगे, ऑप्शन डी उपयुक्त में से कोई नहीं। तो राडार में किस प्रकार की तरंग प्रयोग किया जाता है? इसका उत्तर हमारा सही होगा ऑप्शन बी विद्युत चुंबकीय तरंगे। अगला क्वेश्चन हमारा है, आकाश के नीले दिखाई देने का मुख्य कारण है। ऑप्शन ए सूर्य की रोशनी नीली होती है, ऑप्शन बी वायुमंडल में उपस्थित धूल आदि के कणों द्वारा सौर किरणों का प्रकीर्णन, ऑप्शन सी प्रकाश परावर्तन, ऑप्शन डी प्रकाश अपवर्तन। तो आकाश के नीले दिखाई देने का मुख्य कारण है ऑप्शन बी वायुमंडल में उपस्थित धूल आदि के कणों द्वारा सौर किरणों का प्रकीर्णन। अगला क्वेश्चन है, तेज गति से आता हुआ वाहन हॉर्न बजाता है तो उसका पिच ए ऑप्शन उतना ही सुनाई देता है, ऑप्शन बी अधिक सुनाई देता है, ऑप्शन सी कम सुनाई देता है, ऑप्शन डी पहले कम और फिर अधिक सुनाई देता है। तो तेज गति से आता हुआ वाहन का हॉर्न बजता है तो कैसा सुनाई देता है? तो ऑप्शन इसका बी सही है, अधिक सुनाई देता है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। सूती और ऊनी रेशों में अंतर ज्ञात किया जा सकता है। ऑप्शन ए छूकर, ऑप्शन बी जलाकर, option C N A O H से क्रिया करा के, option D H into S O से क्रिया करा के। तो सूती और ऊनी रेशों में अंतर कैसे ज्ञात किया था? इसका उत्तर सही होगा ऑप्शन बी जला करके इसके अंतर को समझ सकते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है, बर्फ पर दाब बढ़ाने से उसका गलनांक, जब बर्फ का दाब बढ़ाया जाता है तो उसका गलनांक घटता है या बढ़ता है? तो इसका ऑप्शन पहला है घट जाएगा, ऑप्शन बी।
बढ़ जाएगा, ऑप्शन सी अपरिवर्तित रहेगा, ऑप्शन डी शून्य हो जाएगा। तो बर्फ पर दाब बढ़ाने से उसका गलनांक क्या होता है? इसका उत्तर सही होगा ऑप्शन ए घट जाएगा, उसका गलनांक क्या होता है? घट जाता है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। गर्मियों में सफ़ेद कपड़े क्यों पहने जाते हैं? गर्मियों में सफ़ेद कपड़े क्यों पहने जाते हैं? ऑप्शन ए उष्मा के बुरे अवशोषक है, ऑप्शन बी सस्ते होते हैं, ऑप्शन सी आकर्षक होते हैं, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो गर्मियों में सफ़ेद कपड़ा क्यों पहनते हैं? इस क्वेश्चन का ऑप्शन सही होगा ऑप्शन ए उष्मा के बुरे अवशोषक हैं। तो अगला क्वेश्चन हमारा है, निम्नलिखित में से गलत कथन कौन सा है? यानी कि इनमें से गलत कथन कौन है? तो ऑप्शन ए लोहा पानी में डूब जाता है, ऑप्शन बी लकड़ी पानी पर तैरती है, ऑप्शन सी पारा पानी पर तैरता है, ऑप्शन डी पारे में लोहा तैरता है। तो इसमें निम्नलिखित में से कथन कौन सा गलत है? इसका उत्तर सही होगा सी पारा पानी पर तैरता है। पारे को पानी पर रख देंगे तो पानी पर तैरता है, इसका ऑप्शन यही सही है। अगला क्वेश्चन हमारा है, संतरे में कौन सा विटामिन अधिक होता है? जो संतरा होता है, इस संतरे में कौन सी विटामिन सबसे ज़्यादा पाई जाती है या अधिक होती है? Option A D, option B A, option C C, option D B. तो संतरे में कौन सी विटामिन अधिक पाई? तो इसका उत्तर सी सही है, विटामिन सी संतरे में अधिक मात्रा में पाई जाती है। चमगादड़ अंधेरे में भी उड़ सकते हैं क्योंकि उन्हें सहायता प्राप्त होती है। यानी चमगादड़ अंधेरे में उड़ते हैं तो उन्हें किस चीज़ की सहायता प्राप्त होती है? ऑप्शन ए अल्ट्रावायलेट वेव से, ऑप्शन बी अल्ट्रासोनिक वेव से, ऑप्शन सी रेडिएशन से, ऑप्शन डी स्पेशल रेटिना से। तो इसका उत्तर सही होगा ऑप्शन बी अल्ट्रासोनिक वेव से। अगला क्वेश्चन हमारा है, एल्यूमिनियम किस खनिज से प्राप्त की जाती है? एल्यूमिनियम किस खनिज से प्राप्त की जाती है? ऑप्शन ए मोनानाइट से, ऑप्शन बी एंथ्रासाइट से, ऑप्शन सी बॉक्साइट से, ऑप्शन डी थोरियम से। तो एल्यूमिनियम किस खनिज से प्राप्त किया जाता है? दोस्तों इसका उत्तर जब तक बताएं आप लोग वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। इसका उत्तर है ऑप्शन सी बॉक्साइट से एल्यूमिनियम प्राप्त किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, ब्लैक होल क्या है? ब्लैक होल क्या है? तो ऑप्शन ए निहारिकाएं, ऑप्शन बी उल्काएं, ऑप्शन सी सूर्य के धब्बे, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो ब्लैक होल क्या है? इसका ऑप्शन सही होगा ऑप्शन <clears throat> ब्लैक होल क्या है, इसका उत्तर सही होगा ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। ब्लैक होल यानी क्या है, इनमें से कुछ नहीं है, ब्लैक होल का कोई उत्तर सही नहीं है। तो चौबीस क्वेश्चन हमारा है, जल में अस्थायी कठोरता का कारण है। जल में अस्थायी कठोरता का कारण है option A magnesium carbonate, option B calcium chloride, option C zinc chloride, option D calcium bicarbonate. तो जल में अस्थायी कठोरता का कारण है, इसका उत्तर है ऑप्शन बी कैल्शियम क्लोराइड, इसका उत्तर सही है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। कैलोरी की मापन इकाई है। कैलोरी की मापन इकाई क्या है? ऑप्शन ए उष्मा, ऑप्शन बी ठोस, ऑप्शन सी तरल, ऑप्शन डी ध्वनि। दोस्तों इसका उत्तर जब तक बताएं तब तक आप लोग वीडियो को प्लीज़ एक रिक्वेस्ट है, लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। इसका उत्तर है ऑप्शन ए उष्मा। कैलोरी की मापन इकाई क्या है? उष्मा है। अगला क्वेश्चन है, सूर्य उदय होते समय व डूबते समय लाल क्यों दिखाई देता है? सूर्य जब उगता है और डूबता है तो लाल किस कारण से दिखाई देता है? ऑप्शन ए विकिरण, ऑप्शन बी जलवाष्प, ऑप्शन सी धूल के कण, ऑप्शन डी प्रकीर्णन। तो सूर्य उदय होते समय और डूबते समय लाल क्यों दिखाई देता है? इसका उत्तर सही है ऑप्शन डी प्रकीर्णन के कारण सूर्य उदय होते समय और डूबते समय भी लाल दिखाई देता है। अगला क्वेश्चन, घरों में विद्युत संयंत्र जोड़े जाते हैं। घरों में विद्युत संयंत्र जोड़े जोड़े जाते हैं तो किस क्रम में? ऑप्शन ए श्रेणी क्रम जिसको सीरीज बोलते हैं, ऑप्शन बी समांतर क्रम, ऑप्शन सी मिश्रित क्रम से, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो विद्युत में घरों में विद्युत संयंत्र किस श्रेणी से जोड़े जाते हैं? इसका उत्तर है ऑप्शन बी समांतर श्रेणी से, यानी समांतर क्रम से विद्युत में विद्युत घरों में जोड़े जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, लोहे में जंग लगना है एक, यानी जो लोहे में जंग लगता है वह एक कौन सी प्रक्रिया है, कौन सी क्रिया है? ऑप्शन ए भौतिकीय क्रिया, ऑप्शन बी रासायनिक क्रिया, ऑप्शन सी सामान्य क्रिया, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। जब तक उत्तर बताएं तब तक वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करिए। दोस्तों एक ही रिक्वेस्ट हमारी है आप लोगों से, इसका उत्तर है ऑप्शन बी रासायनिक क्रिया। लोहे में जंग लगती है तो ये किस क्रिया से लगती है? रासायनिक क्रिया से। उनतीस वाला क्वेश्चन हमारा है, विद्युत बल्ब का फिलामेंट किसका बना होता है? विद्युत बल्ब का फिलामेंट किसका बना होता है? ऑप्शन ए क्रोमियम का, ऑप्शन बी टंगस्टन का, ऑप्शन सी तांबा का, ऑप्शन डी जस्ता का। तो विद्युत बल्ब जो होता है, जो घरों में जलता है, इसका जो फिलामेंट होता है अंदर का, वह किस चीज़ का बना होता है? इसका उत्तर है टंगस्टन। किसका बना होता है? टंगस्टन का बना होता है। लास्ट क्वेश्चन इस वीडियो का, केतली में पानी का गर्म होना उदाहरण है। जो केतली में पानी गर्म करते हैं किस चीज़ का उदाहरण है? ऑप्शन ए चालन का, ऑप्शन बी संवहन का, ऑप्शन सी विकिरण का, ऑप्शन डी संघनन का। तो केतली में बर्फ, केतली में पानी का गर्म होना एक कौन सा कारण है? ऑप्शन बी संवहन का। दोस्तों आज का वीडियो यहीं पे समाप्त होता है। आगे के क्वेश्चन अगले वीडियो में हम आप लोगों को प्रोवाइड करेंगे। दोस्तों वीडियो यदि पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। हमारा आप लोगों की एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक ज़रूर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। एक प्यारा सा कमेंट करिएगा कि वीडियो आप लोगों को कैसा लगा। आप लोगों का सपोर्ट, प्यार, दुलार अगर ऐसे मिलता रहा तो हम वीडियो आप लोगों के लिए ऐसे लाते रहेंगे। नमस्कार दोस्तों, धन्यवाद।